आज हम बात करेंगे शेर मार्केट के बारे में यह आप स्टॉक मार्केट भी कह सकते हैं दोस्तों बेसिकली आज मैं तीन पॉइंट डिसकस करने वाला हूँ फर्स्ट है कि शेर क्या होता है सेकेंड है शेर मार्केट क्या होता है और कैसे उसमें ट्रेडिंग होती है दोस्तों किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करने ए ग्रो करने के लिए कैपिटल यानी पैसे की जूरूत होती है और वो भी बहुत सारे पैसे जिसके लिए कंपनी के छोटे-छोटे हिससे कर दिया जाते हैं जिसे हम शेयर्स कहते हैं और उन्हें पब्लिक को बेच दिया जाता है फॉर एक्जामपल सपोज एक बिजनसमेन है मिस्टर एक्स इनकी एक कंपनी है जिसका नाम है एबी सी जिसके वैल्यू है पचास लाक रुपे और ये अपने बिजनस को गुरू करना चाहते हैं जिसके लिए इन्हें 40,00,00 रुपीज की और जूरत है और मिस्टर एक्स के पास इतने पैसे नहीं है तो अपनी कंपनी के 4,00,00 चैर्स रुपीज 10 पर शेयर्स की फेस वैल्यू के साथ मार्केट में इस्टिव कर देंगे दोस्तों face value company को share शुकरने से पहले divide करनी पड़ती है जो generally 10 रुपीज पर share होती है अब जो public है वो ABC company के shares खरीदेगी और Mr. X को मिल जाएंगे 40 लाक रुपे बिजनस की growth के लिए और जो shareholders हैं उन्हें मिल जाएगी company की हिस्सेदारी पर इसमें जो shareholder से उनको फैदा कैसे होगा क्या उन्हें company profit देती है इसके बारे में दोस्तों आगे बात करेंगे पहले हम जान लेते हैं share market क्या होता है दोस्तों जैसे आपको अगर कुछ purchase करना होता है तो आप market में जाते हैं वैसे ही share's की buying and selling के लिए भी markets होती है दोस्तों पहले के जमाने में जब computer and internet ना use नहीं किया जाता था तो जो share's की buying and selling है वो physically होती थी auctions वगरा जो बहुली लगती थी share's की लेकिन आज के time पे जब internet का इतना जादा यूज होने लग गया है तो इस सारा system online हो गया है आप घर में बैटके भी share's की buying and selling वो कर सकते हैं दोस्तों जो दो बहुत popular markets है वो है NSE, National Stock Exchange, NBSE, Bombay Stock Exchange दोस्तों इस दो बहुत ही popular markets है जिनके अदर सबसे ज़्यादा buying and selling होती है shares की और इसके लाब ही कई और markets है जैसे Kolkata Stock Exchange भी है पर जो सबसे दो popular है वो यही है NSE and BSE दोस्तों इतनी भी companies होती है जो अपने share issue करती है उनको पहले अपने आपको इन markets में register करवाना करता है दोस्तों NSE में 1700 companies listed है और BSE में लगबग 1400 companies listed है दोस्तों NSE के जो relative उतार चड़ा होते है stocks के अंदर उन्हें हम कहते है Nifty BSE के अंदर जो उतार चड़ा होते हैं shares के अंदर उसे हम कहते है sensex इसके बारे में आपने सुना भी होगा दोस्तों SEBI ने कुछ guidelines issue के हुई है उन guidelines के अधार पर ही जो investment है और जो stocks and shares की जो trading है वो in markets में होती है ओके तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि basically जो share market है वो कैसे काम करता है how share market works अधार दोस्तों suppose कि यह BSE है company पहले अपने आपको BSE में register करती है और जो financial brokers हैं वो भी share markets के लिए काम करते हैं as a employee उनका उसमें commissions होता है दोस्तों financial brokers होते हैं जो public होती है जिनको share stocks की knowledge नहीं होती है कि कौन सी company में invest करना चाहिए कौन सी company में invest नहीं करना चाहिए तो वो आपको as a advice देते हैं और आपके लिए जो buying and selling है उसका काम भी करते हैं और बदले में आपसे commission लेते हैं दोस्तों जाधा तक जो लोग हैं जो वो stock trading start करते हैं तो financial broker की help लेते हैं क्योंकि उनको इतनी जनकारी नहीं होती है इसके बारे में तो एक better option रहता है कि आप financial brokers की help लें तो सब्सक्राइब करें उनको इतनी knowledge नहीं है share and stocks के बारे में तो वो contact करेंगे financial broker को shares खरीदने के लिए और फिर जो financial broker है वो Mr. C को contact करेगा उनके shares खरीदने के लिए अगर Mr. C बेचने भी interested है तो वो financial broker को contact करेंगे अपने shares पेचने के लिए और वो financial broker जैसी requirement है Mr. B की उनको उसके हिसाब से contact करेगा वो shares purchase करने के लिए अगर Mr. B को सारी knowledge है market के बारे में तो वो directly Mr. C के साथ purchase कर सकते हैं तो financial broker को उनको commission नहीं देना पड़ेगा तो दोस्तों ऐसे जो है basically share market काम करता है तो दोस्तों बात करते हैं कि जो shareholders है वो profit कैसे कमाते हैं दोस्तों जब एक person एक company की shares खरीता है तो उसमें कोई खास limit नहीं होती है आप एक छोटी amount से भी start कर सकते हैं 500 रुपे से start कर सकते हैं और करोडों में भी जाती है वो तो उसी इसाब से दोस्तों जो ownership rights है और जो other voting rights है और बहुत तरह के rights होते हैं वो उनी shareholders को मिलते हैं उनका जो share का proportion है उसके हिसाब से तो मैं आपको एक्जामबल दे के समझाता हूं दोस्तों कि जो एक company का बहुत छोटा सा हिस्सा purchase करते हैं वो इससे कैसे profit कमाते हैं तो company ABC का एक्जामपल लेते हैं दोस्तों इसकी face value है रुपीज 10 इसने चार लाग shares रुपीज 10 पर share के हिसाब से रुपीज 40 लाग के लिए और Mr. B हैं जिनोंने 1000 shares खरीड लिए 10 रुपे के हिसाब से 10,000 रुपे में अब सबोज कि ये company को अगले एक महिने में अच्छा profit होगा तो क्या वो company Mr. B को उसमें से हिसा देगी जी नहीं तो Mr. B अब profit कैसे कमाएंगे दोस्तों जो company को profit होता है तो उसकी जो market value है उसकी face value से बढ़ जाती है सबोज इसकी face value थी 10 तो उसकी market value 11 हो जाएगी तो जहां पर Mr. B ने उसको 10 रुपे में खरीदा था तो अब उसकी market value 11 हो गई है तो उसको अगर 11 रुपे में बेचना चाहें तो उन्हें 1000 रुपे का profit हो जाएगा तो इस तरह से दोस्तों buying and selling में profit कमाया जाता है share trading के अंदर दोस्तों यह तो भी share trading की बात इसके अंदर long term investments भी होती हैं और बहुत तरह की investments होती है mutual funds वगएरा और भी बहुत टाइप की investments होती हैं लेकिन basically अगर मैं बात करूं दो share trading में ऐसे ही जो shareholders से वो पैसा कमाते हैं रोज की रोज shares खरीदे जाते हैं रोज की रोज बेचे जाते हैं जब उनके दान भड़ जाते हैं और जिस तरह से उनने profit कमाया हैं दोस्तों वैसे ही अगर company को suppose कि यह loss हो गया तो जो market value है वो कम हो जाती है उसके कम value पर उसको बेच देते हैं तो आपको loss हो जाता है तो ऐसे ही इसमे profit and loss का system काम करता है हुआ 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 है तो अब देखते हैं दोस्तों stock market में ट्रेडिंग स्टार्ट करने के लिए कि इन चीजों के जोट पड़ती है दोस्तों इसमें पहले जोट पड़ती एक सेविंग बैंक अकाउंट की उसको हमें अपने DMAT account से लिंक करना पड़ता है DMAT account हमारा एक account बन जाएगा online जिससे हम जो हमारे जो डीटेल्स हैं हमारे shares stocks related वो हम सारी उसमें देख पाएंगे online कहीं से भी internet के access के तुरू हम देख सकते हैं trading account में दोस्तों जितने भी हमारी purchasing and selling होती है shares की वो जितनी भी transactions है वो trading account से होती है और अगर हमें जो profit और loss हो रहा है वो हमारे DMAT account में फिर show हो जाता है सबोच कि हमें profit हो रहा है तो हमारा profit हमारे DMAT account में पहले transfer होता है और फिर वो DMAT account से अगर हमारे जो हमें earning होई है वो earning हो अगर हम अपने saving back account में की वीडियो में बस इतना ही अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कर दीजेगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजेगा और अगर आपका कोई की वीजेगा हीजे कॉा एपका का ये वीजेगा आपका साथ Benton